6,49,50,46,771 Mathematical Tables का मतलब जब हमें एक ही प्रकार का नमब बार बार प्लस करना होता है तो हर बार प्लस करके आंसर निकालने से अच्छा हम करीबन 10 बार तक किसी भी नमब को पहले से ही जोड़ कर रख लेते हैं फिर उनी जोड़े हुए नमबरों को याद करने की कोशिश करते हैं ऐसे ही पहले से जोड़ कर रखे गए नमबरों को हम Mathematical Tables या Multiples कहते हैं चलिए देखते हैं कि पहले से जोड़े गए नमबरों को हम कैसे लिखते हैं और उसका क्या मतलब समझना होता है 19 x 1 equals 19 इसे 1 x 19 भी कह सकते हैं 19 x 2 equals 38 उनीस को दो बार प्लस करेंगे तो 38 आएगा 19 x 3 equals 57 उनीस को तीन बार प्लस करेंगे तो 57 आएगा 19 x 4 equals 76 उनीस को 4 बार प्लस करेंगे तो 76 आएगा 19 x 5 equals 95 उनीस को 5 बार प्लस करेंगे तो 95 आएगा 19 x 6 equals 114 उनीस को 6 बार प्लस करेंगे तो 114 आएगा 19 x 7 equals 133 उनीस को 7 बार प्लस करेंगे तो 133 आएगा 19 x 8 equals 152 उनीस को 8 बार प्लस करेंगे तो 152 आएगा 19 x 9 equals 171 उनीस को 9 बार प्लस करेंगे तो 171 आएगा 19 x 10 equals 190 उनीस को 10 बार प्लस करेंगे तो 190 आएगा झाल झाल